अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bakra Eid स्पेशल gosht ka achar ki recipe, जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम चटपटा चटकारेदार, और इसको आप एक से डेढ़ महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो gosht ka achar बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम मटन ले लिया है। अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया है और देखिए बोनलेस लेना है, इसमें फैट भी नहीं होना चाहिए, बिना हड्डियों का, बिना चिकनाई का, इस तरह से छोटे छोटे से पीसेस में करा लिया है। अब इसको हमने टेंडर करना है यानी गलाना है, तो इसके लिए हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया है, इसमें गोश्त ऐड कर देंगे। और अब ऐड करेंगे हम इसमें वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, और इसको गलने के लिए यानी टेंडर करने के लिए हम इसमें पानी ऐड करेंगे वन थर्ड कप। पानी को क्वांटिटी हम बहुत कम रखेंगे, बस हमें इसको गलाना है, पानी एक्स्ट्रा नहीं चाहिए। अब इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा, जैसा भी आप खाना पसंद करते हो। अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लेना है और अब इसको हमें लिड से कवर कर देना है। सात से आठ विसिल आप हाई फ्लेम पर लगा लीजिए, उसके बाद फ्लेम को बंद कर देंगे, ठंडा होने देंगे प्रेशर कुकर को, फिर बाद में खोल कर देखेंगे। तब तक हम यहाँ पर गोश्त के अचार का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो हमें यह, ये सारे मसाले चाहिए यहाँ पर, जैसे कि हम नॉर्मल अचार बनाते हैं वैसे ही मसाले चाहिए होंगे। तो देखिए वन टीस्पून कलौंजी ले लेनी है, वन, वन फोर टी स्पून यहाँ पर मेथी दाना ले लेना है। मेथी दाने की क्वांटिटी हम कम रखेंगे क्योंकि कड़वा कर देता है। वन टीस्पून जीरा, वन टेबल स्पून राई, राई हमने छोटी वाली ली है, वन टेबल स्पून साबुत धनिया, वन टेबल स्पून सौंफ, वन टीस्पून काली मिर्च। तो ये सभी चीज़ें चाहिए हमें। अब यहाँ पर एक पैन रख लेना है, फ्लेम को ऑन कर लेना है। इनको हमें हल्का सा रोस्ट करना है, बिल्कुल भी मतलब बहुत ज़्यादा इनको जलाना नहीं है, हल्का सा बस क्रिस्पी हो जाए इतना इनको सेक लेना है। अब इसमें चार से पाँच सूखी साबुत लाल मिर्च ऐड कर ली है, इनको भी हमने सेक लिया है एक से डेढ़ मिनट के लिए। ये देखिए अब इनको ठंडा होने के लिए रख देंगे, फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। देखिए ठंडे हो चुके हैं मसाले, तो मिक्सी जार ले लेना है और इसमें हमने इसको दरदरा सा पीस लेना है। आप चाहें इनको कूट भी सकते हैं। तो देखिए मसाले इस तरह से दरदरे से होना चाहिए, पाउडर नहीं बनाना है। इसको साइड कर देंगे, मसाला रेडी है। तो यहाँ पर प्रेशर कुकर को भी खोल लेंगे, सात से आठ विसिल आ चुके हैं हाई फ्लेम पर। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी रह गया है इसमें, तो फ्लेम को एक बार फिर से हम ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पर इसको ड्राई कर लेंगे। इस तरह से बिल्कुल पानी को ड्राई कर लेना है। देखिए बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। अब फ्लेम को बंद कर दीजिए। फिर से हमने एक पैन रखा है, फ्लेम को ऑन कर लेंगे और अब इसमें ऑयल ऐड कर लेना है। तो ऑयल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना भी आप खाना पसंद करें। दस से बारह लहसुन की कलियां ऐड कर देनी है, एक इंच का अदरक का टुकड़ा इस तरह से हमने स्लाइसेस में कट कर लिया है, ये ऐड कर देंगे। और चार सूखी साबुत लाल मिर्च, चार से पाँच ले लें, ये ऐड कर देंगे। हल्का सा इनको क्रैकल होने देंगे, थोड़ा सा बस लहसुन का हल्का सा कलर चेंज हो जाए ताकि अच्छी खुशबू आ जाए। इसमें हमें गोश्त की सारी बोटियाँ ऐड कर देनी है। ये देखिए इस तरह से।
और इनको हमने फ्राई करना है। तो अभी हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट फ्राई करेंगे। बस हल्का सा कलर चेंज हो जाए, देखिए इस तरह से गोल्डन सा कलर आ जाए, इसका मॉइस्चर सारा सूख जाए। क्योंकि हम अचार बना रहे हैं तो पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, वरना ख़राब होने का डर रहता है। तो इस तरह से हम इसको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए गोल्डन सा कलर आ गया है, क्रिस्पी सी हो गई हैं बोटियाँ। तो अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे, फ्लेम को लो कर लेंगे और लो फ्लेम पर हमने इसमें मसाला ऐड कर दिया है। सारा मसाला हमने इसमें ऐड कर दिया है क्योंकि हमने हाफ के जी की क्वांटिटी का बनाया है। अच्छे से मिक्स करेंगे, फ्लेम को लो रखेंगे और अब इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं, इसकी जगह थोड़ी सी नॉर्मल लाल मिर्च ले लें। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हाई रखा हुआ है हमने। और मिक्स करने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे दो बड़े साइज़ के लेमन लिए थे जिसका हमने जूस निकाल लिया है, ये ऐड कर देंगे। छोटे हैं तो तीन से चार ले लें क्योंकि इसमें थोड़ा खट्टापन अच्छा लगता है। अब इसको मिक्स करेंगे और अब इसमें ऐड करेंगे नमक। तो हाफ टी स्पून अभी नमक ऐड करेंगे, वन टीस्पून हमें पहले हमने इसमें ऐड कर दिया था। और रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल पर नए हैं तो SCBRIBE ज़रूर कर लीजिए क्योंकि बकरा इससे रिलेटेड बहुत ही टेस्टी रेसिपी हमारे चैनल पर आ रही हैं। तो देखिए अच्छे से हमने इसको तीन से चार मिनट भून लिया है, लो फ्लेम पर ही हमने भूना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से मसाला भी पक चुका है और gosht ka achar हमारा बहुत अच्छा रेडी हो चुका है। फ्लेम को हमने यहाँ बंद कर दिया, इसको सर्व कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही डिलीशियस बना है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है एकदम अचार गोश्त की तरह। तो देखिए यहाँ पर हमने एक बर्नी ले ली है, सूखी बर्नी ले लें आप, उसमें पानी नहीं हो सूख। और इस तरह से हमने इसको देखिए फिल कर लेना है और आप इसमें ये gosht ka achar भरकर रख सकते हैं। फ्रिज में रखिएगा, गर्मी है तो फ्रिज में रखिए, बंद कर कर एक से डेढ़ महीने इजीली आप इसको खा सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा टेस्टी और मतलब जो भी गोश्त को सेव करना चाहते हैं तो इस तरह से आप इसको सेव कर सकते हैं एक से डेढ़ महीने के लिए। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं आपको तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी कि किस तरह से ये अचार गलकर तैयार हुआ है। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट सी बोटियाँ हैं और बहुत टेस्टी बना है। और हाँ, इसमें ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा जाती है क्योंकि ये अचार है, तो आप अगर कम करना चाहते हैं तो कम भी कर सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SCBRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।